Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से मिशन मैथमेटिक्स क्लास एट के लिए तेरह जुलाई 2023 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है? सॉल्व द फॉलोइंग। हमें कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, इनको हमें सॉल्व करना है। पहला पार्ट क्या है हमारे पास? 3.5 point five into two point five. तो देखो, जब भी डेसिमल की मल्टीप्लिकेशन करनी है, अगर अगर आप जो है हम जैसे बिगनर स्टेज पे हैं तो इसको हम इसके कुछ स्टेप्स होते हैं, वो स्टेप्स कैसे करेंगे? पहले हम इन नंबर्स के विदाउट डेसिमल, मतलब ये डेसिमल हटा के, यानी कि thirty five into twenty five direct ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे। इसका आंसर आ जाएगा हमारे पास एट सेवन फाइव। अब हमें क्या करना है नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे देखना है डेसिमल कितने के प्लेस के बाद है। यहाँ पे कितने प्लेस के बाद है? वन। यहाँ पे भी वन प्लेस के बाद है। तो ये कितने हो गए टोटल? वन और वन। तो मल्टीप्लिकेशन के केस में हमें डेसिमल वाला जो पार्ट है उसको जितनी प्लेस के बाद है उनको हमें प्लस करना है। तो वन प्लस वन कितना हो गया? टू। तो यानी कि अब हमें क्या करना है, जो ये हमारा आंसर आया था eight seven five, ones place से स्टार्ट करते हुए हमें दो प्लेस के बाद जो है पॉइंट वो लगाना है, डेसिमल लगाना है। तो देखो वंस टेंस, दो प्लेस हो गए, तो यानी कि हमारा डेसिमल कहाँ आएगा? यहाँ पे एट पॉइंट सेवन फाइव। तो three point five into two point five, इसका मल्टीप्लिकेशन क्या आ जाता है हमारे पास, इसका आंसर एट पॉइंट सेवन फाइव। ये होता है डेसिमल की मल्टीप्लिकेशन के स्टेप्स या रूल्स। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब हमें करना है डिवीजन सेकंड पार्ट में, किसको? Thirty seven point nine divided by three seventy nine. तो सेम इसमें भी पहले हम डेसिमल अगर है तो उसको रिमूव करके डायरेक्ट इसको डिवीजन सॉल्व करेंगे। तो इसका थर्टी सेवन पॉइंट नाइन का हटाएंगे डेसिमल, तो three seven nine as it is लिख के डिवाइडेड बाय थ्री सेवन नाइन, ये आ जाएगा वन हमारे पास। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, यहाँ क्या करना है हमें, हमें डेसिमल प्लेस फिर से काउंट करना है। यहाँ पे कितने के बाद है? एक के बाद। यहाँ पे है ही नहीं डेसिमल। तो देखो इसमें हम करते हैं, क्या करते हैं, माइनस करेंगे। तो यहाँ पे एक यहाँ पे है और यहाँ पे एक भी नहीं है, तो वन माइनस ज़ीरो, तो यानी कि एक डेसिमल प्लेस। तो जो थ्री सेवन नाइन और थ्री सेवन नाइन को हमने डिवाइड किया था उसका आंसर कितना आया था हमारे पास? वन। तो अब यहाँ पे डिवीजन के केस में हमें जो डेसिमल की प्लेस वैल्यू है उस कितने के बाद है उसको माइनस करना होता है, तो वन माइनस ज़ीरो हो जाएगा, तो यानी कि वन। तो यानी कि अब हमारा डेसिमल जो हमारा रिजल्ट आया है उसमें एक प्लेस के बाद लगेगा। तो अब यहाँ पे ये क्या है, वंस प्लेस, तो इसी के बाद हमारा डेसिमल लग जाएगा। तो ये क्या आ जाएगा, पॉइंट वन। तो इसके पहले हम ज़ीरो भी लगा सकते हैं इस तरीके से, तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन।
तो इसको divide three thirty seven point nine को थ्री सेवेंटी नाइन से डिवाइड करने पे आंसर हमारा क्या आ जाता है? Zero point one. Again third वाला जो पार्ट है इसमें भी डिवीजन है, क्या दिया गया है? Four sixty five point two five. तो इसको भी पहले डेसिमल हटा के नीचे क्या दिया गया ज़ीरो पॉइंट फाइव, इसका भी डेसिमल हटा के फाइव। जब इनको हम डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा हमारे पास नाइन थ्री ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कितने के बाद है डेसिमल? वन टू, ठीक है, और यहाँ पे कितने के बाद है? वन के, तो टू माइनस वन, क्योंकि डिवीजन है तो इसलिए माइनस होंगे होंगे डेसिमल जो होंगे हमारे प्लेसेस उनको माइनस करेंगे, तो टू माइनस वन कितना हो गया? वन। तो इसका मतलब जो आंसर आया है उसमें एक प्लेस के बाद पॉइंट लगाना है, तो वन से स्टार्ट करेंगे वंस, तो वंस के बाद एक प्लेस के बाद लगाना है, तो यहाँ पे फाइव से पहले जो है डेसिमल आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा नाइन थर्टी पॉइंट फाइव। तो इसको डिवाइड करने पे ये हमारा आंसर आ जाएगा नाइन थर्टी पॉइंट फाइव। तो आशा है कि आपको ये क्वेश्चंस और इनके सॉल्यूशन समझ में आए होंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।